नमस्कार, इस समय नाला सो पारा पस्चिब में उपस्चित है और नाला सो पारा पस्चिब में आप देख रहे हो बड़ी खुबसूरत इमारतें चारों तरब दिखाए दे रही हैं लेकिन खुबसूरत इमारतों के सामने जो गंदा सोचाल्य का पानी नजर आ रहा है इस पानी से कई प्रकार की संक्रामग बीमारियों के पनपने का खत्रा बरकरार है वही मनपा प्रसासन यहाँ पर इस समश्या के प्रती आख मूंद करके बैठा है जबकि यहाँ पर जो सोसाइटी है इसके आसपा जो और इमारते हैं उन इमारतों के पीछे जितने भी रहवासी है इन्हों ने भी मनपा प्रसासन को इस समश्या के इमदे नजर पत्र वेबार किया है किन्तो साइट मनपा प्रसासन के कुछ गिने चुने अधिकारी जो बेहत निकम में वा लापरवा किसम के हैं वे आम जनता के प्रती अपनी जिम्मेदारियों के प्रती आख मूंद करके बैठे हैं वही यहां पे जो आसपास जो रिहाईसी इमारते हैं इनने खूपसूर्थ फ्लेट है और खूपसूर्थ फ्लेट काफी मोटी कीमत देकर के खरीदे गए हैं और उसके बावजूद भी अगर आम जनता अपनी समश्याओं के प्रती बार बार परेसान होता रहे मनपापरसासन के द्वार खटखटाते रहे तो साइद मनपापरसासन के लिए इससे बड़ी और सरम की कोई बात हो ही नहीं सकती आपको बता दे कि मनपापरसासन सालाना 25 करोड के लगभग विकास कारी कारियों में खर्च करती है वेकिन जो उसके विकास के जो दावे हैं आम आदमी को सरुसुधा उपलप्त करpurवाने के वह दावे में कितनी हकीकत है कितनी वास्तिता है व्यस गंद नाले के पानी को देख करके कोई भी सह अनुमान लगा सकता है फिलाल हमारे सामने आसपास की जो रहवासी है जो सोसाइटी में रहते हैं उनकी क्या समिश्या है कि समिश्या के मद्दे नजर हमारे समक इस समय उपस्तित है आई हम बात करते हैं यहां के रहवासियों से सबसे पहले हमारे सामने यहाँ पे सिर्व सेना से जोड़े एक पदाधिकारी हैं वह भी सायद इनकी समिष्या के मद्धे नजर यहां पे उपस्कित हो चुके हैं सबसे पहले में इही से बात करते हैं कि वह यहां पर क्यों आया है प्रशांसन को यह कहना चाहता हूं जब ये एलेक्शन आता है तो लोग ये घर भी ने छोड़ते हैं और एलेक्शन खतम होने के बाद से उन लोग कहां चले जाते हैं कुछ पता नहीं आज गंदे नाली में गंदे पानी में सारी पब्लिके जा रही है इसका क्या में नहीं है मैं ये पूछना चाहता हूं सासन तिवर जी जो नौ तारीक को यहां पर विसाल मोर्चे का आयोजन यहां के रहवाश्यों के द्वारा किया जारा है पर सासन के खिलाब आप सब का उसमें क्या भूमिका होगी किस तरह का रोल आपके द्वारा अधा किया जाएगा हमारे प्रति हम लोग सब्धना है और हम विन लोग सास में खड़े हैं क्योंके लोग आउम यंता है लो को तगलीफ होगा हम यह को कोaimer मतलब नहीं को better नहीं है वोट लेने के चलते हैं हर पालिटी से जुड़े हुए राजनेता यहां पर आते हैं घर-घर बे जाते हैं वोट मांगते हैं और उनके दर पर सर जुगाते हैं किन्तो जब आम लोगों को विभिन परकार की समश्याओं का सामना करना पड़ रहा है तो कोई भी स्थानी जन प्रतिनिदी यहां पर उपस्थित नहीं है वह यहां पर कई बच्चे यहां पर दिखाए दे रहे हैं जिनों ने कायकिन बच्चों को स्कूल जाते समय कई परकार की समश्याओं का सामना करना पड़ता है घुटने घुटने तक ही सोचाल्य के पानी में से होकर के गुजरना पड़ता है जिसके चलते संबह है कि एक किसी संक्रावक बीमारी की चपेट में भी आ सकते हैं वही आप यह दे सकते हो कि कुछ वहान है जो वहां से आ रहे हैं और यह वहान उस गंद नाली के पानी में से होकर किया रहे है वही मनपा परसासन इस सब के प्रती पूरी तरह से आख बंद करके बैठी है मनपा परसासन को क्या कहना चाहोगे महिनों से पढ़ावा है यहां पर यहां पर सुद लेने वाला नहीं है यहां पर एक सक्स हो रहा है इसी गंदे पानी में तो होकर क्या है प्रती नहीं पर प्रती निधी पर आरोप लगाया है कि उनकी भी जिम्मेदार है आप बताओगे मैडम आप बताओगे किस तरह के यह जो गंदा पानी है इससे पहले भी यहां पर था कही पानी नहीं इससे पहले नहीं था इसके लिए आप जिम्मेदार किसे ठहराना चाहोगे जिम्मेदार तो नगर पाली कही आई यहां की और यहां के जो नगर सब्सक्राइब लोगा है उनको दीखने रहे ना उनके घर तक पानी नहीं भराइए बाकी के लोगों को प्रॉब्लम फेस करना है करेंगे और जाए अब सवाल यह उड़ता है क्या उनकी इन जनता के प्रति अपनी कुछ जिम्मेदारी है यहां पर आप देख सकते हैं और यहां पर हमारे सामने से जा रहा है यकीन की जिस तरह के गंदे पानी में से होकर के जा रहा है अगर यह गंदा पानी इसके चीटे पड़ेंगे तो तो तमाम प्रकार के चर्म रोग वहां पर होने की पुरी संभाव ना है यहां पर हम एक सक्स हो रहे हैं उनसे पूस्ते हैं जार इस बारे में सर क्या कहना चाओ गया इस गंदे पानी के बारे में यह स्कूल से जो वैन आती है ना वो भी नहीं आ रहे लेने के लिए प्रसासन के लोग उनको चाहिए जितना जल्दी हो इसको खतम किया जाए बस यही बोलना चाहरे है परती लगातार अपना आक्रोस व्यक्त कर रहे हैं यह कुछ बच्चे हमारे साथ है बटा बताओगे कि किस तरह के समश्या का सामना करना पड़ता है आपको रोज सुबह टी है कि स्कूल जाते में बहुत सारी पराशनयों के साहर जाना पड़ते है कंडिव चाहर प्रोब्लम हर तरीकेसे फोक्रस करना ही पड़ता है जिंसे ना अदम उठाने का प्रियाज क्या ना मैं आपका बुलजार हुसेन कसाना कसाना जी क्या कहना चाहोगे जो पानी जो भरा हुआ है काफी गंदा पानी है चर्म रोग हो सकते हैं कई संक्रामग बिमारिया इससे हो सकती है तो इस ने आपने इस समस्या से निवारण के लिए मनपा क्यीम से हमने मान अगरपालिका को बताया कर या हमारे इलाके में समस्या डाला रही है तो इसका कुछ हाल निकाला जाए उन्होंने इकदम सरसरी कुछ्छ ध्यान का वज है और बताया कहा आ और उसका रेटीन में ग्नलिला छुब हो सी आप उक नहीं दालना शुरू किया अ करने की कुशिश की यहां की समस्या बार बार फोटो और दूसरी चीज़ जो भी हम उनको अपने तकलीफ बता सकते हैं हमने उनको बारहा बताया लेकिन हमारे समस्या का कोई भी समधान तसली बख्ष जो है वो कुछ भी नहीं होगा और यह एक महीने से हम लोग टॉयलेट के पाने में बच्चे हैं लेडिज आदमी हैं लोग हम लोग त्यार रहे हैं एक महीने से परसासन नहीं दिया आपको इस विशे पर अश्वाशन छोड़ो वो सुनने के लिए ही तयारने तो अश्वाशन कहां से देंगे अभी इसमें हम जो है इंतिहा को पोचकर मतलब हमारी परेशानी के दुख को यहां तक ले कर को हमने 9 तारीख को एक मौर्चा जो है वो निकालना का यह दिया है उनको पतर दिया है और हम काल पर्शु जो है मंगलवार को 9 जन्मरी को यहां से जो है दो सो पांचों जो भी लोग तेया रहे हैं वो डायकर हम जो है वहां मोर्चा लेकर जा रहे हैं उसके बाद अगर मोर्चे से भी नगरपाली का कि निन नहीं खुलती है वो इसमयरी समस्या का हल नहीं निकलती हैं तो जो है हम अंदोलन करेंगे और यहां पर भी और कलेक्टर ओफिस पालगर में भी आप देख सकते हो कि उन्होंने परसासन से पत्र विवार भी क्या है लेकिन आस्वासन तो दूर कि इनकी समश्या तक सुनने कि उनके पास साइज समय भी नहीं है ना तो सुनना चाहते हैं यह मजबूर हो गए हैं आने वाले नौ तारीक बड़ा मोर्चा लेकर के परसासन तक जाने करें सवाल यह उड़ता है कि सच मुट जब ऐसी समश्या सामने है तो स्थानी परसासन की क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए क्या इसी मोटी मोटी सेलरी लेने के लिए यहां पे है जान रखेंए यह सेलरी जो उन्हें मिलती है आम लोगों के खून पसीने से कमाई गई महनत का जो एक हिस्सा होता उसका जो टैक्स के रूप में परसासन को जमा कराया जाता है उसमें से सेलरी मिलती है उसके बावजूद भी यह जो अधिकारी है आम जनता के हितों के आधा पर ही सिर्फ सेलरी लेने के लिए अपने पदों पर बैठे हुए हैं इनके आखिर कुस तो जिम्मेदारी होनी चाहिए खास तोर से हम ये भी कहना चाहिए कि इस समय जन प्रतिनीधी की क्या भूमिका होनी चाहिए क्या जो पूर्व नगर सेवक है क्या उसे यहां पर आकर क् हर जन प्रतिनीधी आकर के हर घर पर साइद सर जुकाने के लिए तो जरूर आएगा किन्तो इन आम जनता के प्रतिय अपनी जिम्मेदारी निभाने के लिए वो एक कब आएंगे यहां पर एक सक्स और है हम इनसे पूछना चाहिए सर बताईए किस तरह की समिश्या जो यहा जरूर होना चाहिए यहां पर जो है एक मैने से भी तकलिप उटा रहे सो जितने भी बिल्डिंग में रहवास ही है वो लोग यहां पर कारोबार हाई नहीं उनका वो के सब उटके पहला ट्रेंजब आगनी के सब तैयारी में रते और घर में जो आवरत रते बच्चे लोग कि देश बर में सच्चता अभ्यान का यह चलाते हैं लेकिन यहां पर अपनी घर के आसपास भी तुम देख रहे नहीं है यह कौन सा सच्चता अभ्यान है इसको प्रसासन ध्यान देना चाहिए जल से जल्दी दर काम करना चाहिए नहीं तो हम लोग नौ तारिक को एक गटर का पानी बाहर आ गया है तो उसके बारे में हम बता रहे हैं जब यह जन्वरी में गटर के पानी के लिए नगरपालिका की निन नहीं चूट रही है वो हमारे इस तकलीफ का समस्य का अहल नहीं निकाल पा रहे हैं तो जब यह बारिश का टाइम शुरू होगा और हमको बता है था कि आप लोगोंने फ्लैट लेते टेम में जो है वो सब चेक करके लेना चाहिए था हमने रास्ता देखा रास्ता बिल्डिंग का है सही है अब जो है वो गटर कहां से है पानी जब निकल रहा है तो जाकर ठोड़ी ने टोइलिट में चेक करेंगे पानी बाह है वो जो सीसी देते हैं उसी देते हैं उनको क्या काम है उनको जो है वो चले जाना चाहिए अब रड़ी साब ने जो है यहां पर सीसी जो है ऐसा रदी पेपरों के जैसा और बांटे हुए है जिसकी विज़े से हाल आयरिये का हम देख रहे है हमारी सबसे बड़ी चीज हम इस चीज के लिए देखो एक मीने तक हम इस पानी के अंदर ना लिए तैर लिए हम यह चाहते हैं कि हमारे आगे जो बिल्डिंग यहां लोग यह फस जाते हैं। के जो है 5,35,000 की जो है अमारे यहां से गर पटी गई है अभी इस टेम में पानी का बिल बरे हुए हमने वो आपको दिखाया कि शाहिद नगरपाली का क्यों हमारे किसी चीज की कोई टेक्स में कोई कम है हमने हमारे यहां रिजसेल फ्लैट कितने होते हैं उसका रिकोर्ड अगर हम जो है वो 40,42,45,000 की फ्लैट की कीमत है उससाब से उनके एग्रिमेंट हुए है अगर दो अड़ाई लाक रुपे भी हम इस टाम डिवटी पकरते हैं इस टाम डिवटी वगरा जो भी टेक्स है एट परसेंट के सब से तो अड़ाई पोने तीन लाक रुपे होता है इतना सब देने के बाद भी हमें गूंके पानी में से चलना पड़ रहा है पानी बढ़ने का कारण क्या है? पानी को निकाल देते थे और उसके बाद हमारी पर्मनेंट समस्या है उसका पर्मनेंट हाल निकाल सकते थे लेकिन ऐसा कभी हुआ नहीं और ऐसा वो करना भी नहीं चाह रहे हैं जिसकी वज़ा से हमको मौर्चा निकालना पड़ रहा है अब मुझे यकीन है कि मौर्चे से भी कुछ होने वाला नहीं है और हमको भूख रटाल करना पड़ेंगा और हम भूख रटाल के लिए दुनु जगा भी हमारे मिम्बर्स बैठने के आदमी जोग जनता बैठने के लिए लेडिज जिन्स बैठने के लिए तयार है और हम हमारा हक मांग रहे हैं हमारे नगरपालिका से कोई दूशी चीज नहीं मांग रहे हैं, उन्होंने जो ऑफिसर इस पद पर बैठे हुए, उन्होंने इस चीज की जो है जिम्मेवारी ली हुई है, नगरपालिका से महा नगरपालिका बन गई, लेकिन रोड के ऊपर स्टैचू लगाने से हमारा कोई इलाब नहीं है सर, हम यहां से अगर हमारे बच्चे गू के पानी में से स्कूल जा रहे हैं और वापिस उसमें से लेडिस को आने जाने में, जिन्स को आने जाने में, हमको उसमें कपड़े गंदे होते हैं, मैं बोलता किसी अभी एक शाम होने वाली है, दो मिंट आप रु बार लगाने के लिए क्या बोले जबसे तो क्या हम किस MLA खासदार या कार्पुरेटर से क्या उम्मेद रख सकते हैं सब किस चीज की उम्मेद रख सकते हैं आपका बीड़ी का बूत निकलेगा गून किदर चला गया क्या हो गया उनको जुबानों को ताला लगाए हुए है सर तो वो कब किदर पलट जाएंगे क्या हो जाएंगा क्या कर रहें नहीं कर रहें उनको खुद ये जो सुपारा एरिया है ये जिनका आपने नाम लिया उनके लिए ये बहुत स्पेसल एरिया है वो जानते हैं इस एरिये को उनको सब मालूम है और वो ये भी कर सकते हैं उनके पास कार्पोरेटर की दादा पतरकार है ज्यादा सो से ज्यादा एक सो बीस के पचिस कार्पोरेटर है उनके पार्टी के अगर वो चाहें एक फोन के उपर ही हमारा काम हो सकता है लेकिन वो भी गहरी नीन में सोई हुए है अभी एलेक्शन है मेरे ख्याल से कुछ फेबरवरी वगरा या मार्च में एलेक्शन है जब आप यहां पर देखिए आदमी कम नजर आएंगे और राजकरन पार्टी के लोग सब नजर आएंगे फिर आगे जो है लोकसभा विदान सबा है वह सब उस टेम में आपको जो नहीं कई मिलेंगा वह यहां मिलेंगा लेकिन सर यह इसी टेम के लिए हफ्ता-दो हफ्ता महिने के लिए आपको यह दिखेगी चैल पहल वह हमरे है यहां तो हम प्लेन उतारने का बनाने सोच रहे हैं, हर पार्टी वाला ऐसा कर बूलेंगा, ने ने 40 मेटर का रोड है, हम तो सोचते हैं यहां प्लीन उतरना चाहिए अमरिजन्सी में, यहां तो मेट्रो जो है स्टेशन ही होना चाहिए, ऐसा बोलेंगे, लेकिन उसके बाद हम जनता को हमारा हमारी समस्या हम को मालूम है कि हमने यह गूंगे पानी में तहर ना है हम यह चाहते हैं आपके जेनल के मादिम से भी अगर किसी के कान तक हमारी बात पुंचे हम उनसे गुजारिश करते हैं request करते हैं हमारे हाल पर रेम कहा हैं यह रास्त का जो है हम समस्य बोल रहें हैं रास्ते जो बना दे और यह पानी के टैम में लोग फश जाते हैं परिशान हो जाते हैं रास्ता ने रहेंगे तो यह जो बहुत को देखा इसे कुस्ति लिखें कि रूश्णी है नियुक्त क्या है हमारे कनmented क Bayon निकलने का जो है रास्ता बंग बस इतनी मांग है हमारे से ज्यादा क्यों को मांग नहीं है आने वाले समय में चुनाव है और जन्पति नीजियों का ये रवया रहा तो आपको वोट किसे देना चुरेंगे ये ऐसे में हम तो मेरी राय बता सकता हूं और जो लोग दुखी है देखिए हम बात कर रहे हैं आपसे बात हो रही थोड़ी आपनी छेड़ा तो हमारा दुख निकल जा रहा है हम बहुत जा रहे हैं लोग जो है इस वक्ती जो हालत है वोट करके भी कोई जो है वोट करेंगे तो भी कोई फाइदा नहीं है नहीं करेंगे तो भी कोई नहीं है हमें आपने राय देने चाहिए अच्छा हमारे लीडर चुनने चाहिए लेकिन मैंने बात आपको वही बताए ना कि सर जब से ये बीजेपी जो है वो मुल्क के अंदर बीजेपी सरकार है और जो है ये एडी का भूत जो है रात में जो निकलता है और लोगों की नीं इसमें रहेंगे नहीं तो बीजेपी में रहेंगे बूत का जब साया पढ़ता तो जयादा वीजेपी में ही चले राते हैं हमारा किसी पार्टी से कोई ये नहीं है जो हमारे काम करने से मतलब है वो चाहिए कपड़ा आप कैसा भी पहन लो सफेद पहनो कॉई पहनो दमाग चैंज़ उना चाहिए कि हमने लोगों किसे वादे की हैं अरिया है इलाका है मुल्क की देश की तरक्की है उसमें हमें काम करना चाहिए इन्हों ने सही कहा है कि देश बर में जो सच्चता अभियान चला जा रहा है एक परकार से जूटा है और सट-क्र वियान में प्रसासन के कान पर जूक कब रहेंगेगा ये देखने की बात होगे कर दो